महराष्ट्र और तेलंगाना राज के बॉर्डर पर बना एक घर चर्चा में है दरसन यहाँ घर दोनों ही राज्जों में पड़ता है घर का आधा हिस्सा महराष्ट्र में तो आधा तेलंगाना में है दो राज्जों में बनते इस घर की रसोई तेलंगाना में है वही bedroom और hall महाराश्ट्र में है सुनने में यहाँ बात लोगों को अजीब लग सकती है पर यहाँ हकीकत है तेलंगाना और महाराश्ट्र के border पर मौझूद महाराजगुडा गाव के 10 कमरों वाले घर में पवार परिवार रहता है पवार परिवार के घर के चार कमरे तेलंगाना में है वही चार अन्य महाराश्ट राज में आती है घर का रसोई वाला हिस्सा तेलंगाना में है वही हॉल और बेडरूम वाला हिस्सा महाराश्ट में है पवार परिवार में कुल मिलाकर 13 सद से है दस कमरों वाने घर में उत्तम पवार और चंदू पवार सालों से रह रही है 1969 में बॉर्डर का विवाज शुरू हुआ था इसके बाद पवार परिवार का घर और जमीन दो राज्यों में बंड गया था उत्तम पवार ने कहा कि हमारा घर महाराष्ट्र और तेलंगाना दोनों राज्यों में है लेकिन इस वजह से उन्हें आज तक किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं हुई परिवार दोनों ही राज्यों में प्रॉपरटी टैक्स भरता है इसके बदले में उन्हें दोनों ही राज्यों की सरकारी योजनाओं का भी लाब मिलता है पवार परिवार के पास दोनों ही राज्यों के रजिस्ट्रेशन नंबर वाले वाहन है महाराष्ट्र और तेलंगाना दोनों महाराष्ट्र तेलंगाना सीमा से लगे चौदा गावों पर अपना दावा ठोक रहे हैं भले ही सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है कि गाव महाराश्र के हैं लेकिन तेलंगाना इस गावों को अपने हिस्से के रूप में दावा करना जारी रखा है इन में से चौदा गावों में से एक गाव महाराजा गुड़ा है जो दो राज्यों के बीच बंटा हुआ है गाव ही नहीं पवार परिवार का दस कमरों का घर भी दोनों राज्यों के बीच बंटा हुआ है झाल झाल